पता है अज़ स्कूल से घर आते समय बहुत अधिक दूल दिखाए दे रही थी इसके कारर तो मेरे को खासी भी आने लगी अरे भाईया बहुत हो गाणियों से निकलने माला धूआ होगा लगता है सब एक साथ मिलकर किसी गहन विशह पर बातचीत कर रहे हो बच्चो जी यह तो बड़ा ही अथार्त है कि हमारा वातावरां दिन पर दिन खराब होता चला रहा है बच्चो इसके कारण तुम लोगों ने भूगोर में पड़े ही होंगे और बच्चो इससे बचने के उपाये तो हमें आवसी ही डूणने होंगे इसने क्या उपाया है यह बच्चो थे परोर उपस्तत सभी कारक जो उसे उसके उपर प्रभाव डालते हैं भे वातावरन की रचना करते हैं, अब बच्चों देखो सभी जीव जन्तुओं के लिए वातावरन की तरा अवश्यक होता है, यह भी तुम जानते हो, यह दि वातावरन ना हो तो जीव जन्तुओं मर में अवश्य ही सोचना चाहिए मैंने भी अपने पुस्ते में पढ़ा है कि प्राचिनकान में रिशी मुनी और सन्यासी लोग पीपल तुलसी ज और केले की पूजा करते थे हां बच्चो ये उसी समय नहीं ये तो आज भी पूजा होती है इसकी तो मैं सरप्रथम इसके घटक करें तो हमें हो गई और हम जागरूख भी है तो इसका क्यार्थ हुआ है हाँ बच्चो देखो परेवरं की जानकारी तो तुम्हें है यह तो मैं मानती हूँ क्योंकि आज कल तुम अपने कख्षाव में भी तो इसके विशह में पढ़ते हो लेकिन बच्चो आवश्यता है हमें प्रकृति प्रेम करने की यदि हम प्रकृति प्रेम करेंगे तो हम वनों को काटेंगी भी नहीं और उनके बारे में अधिक से अधिक सोचेंगे तो यह हुआ हमें जागरूख होना और प्रकृति के विशह में उससे प्रेम करना अच्छा अब हम समझे हमें प्रकृति बिल्कुल बच्छो और जैसा कि इस ने बताया कि हम घंडे कि पुघ्छो की पुझा होती है और ये पुझा क्यogy पुण्हें है बच्छों क्युंकि पने समे से लोग इनके गुंडों का घ्न रखते थे और बच्चों करन तुम्हें समझ में आईगे जी चाची जी चाची जी पर्यावरन की संसाधुनों का ग्यान होना पर्यावरन शिक्षा एवं प्रशिक्षन लोगों को देना शोद एवं अनुसंधान प्रवद्योगी की में सुधार नावी की विसपोटो पर नियंत्रन और जनसंक्या विद्धी पर नियंत्रन जो कि सर प्रमुक कारण है बच्चों अची जी अंतर यहां बच्चों बहुत अच्छा नोगोगों शुश्य अच्छी बात कही है त已बच्चों बहुत इस तक हुआ है जीव जन्तु ओं को बचाने के लिए और वन संग्रक्षन के लिए अनेक नियम बने हैं परंदु बच्चों तुम जानते हो हमारे देश में इसका पालन नहीं हो रहा है यदि हम इसका पालन कड़ाई से करेंगे तभी हम अपने वन में अपने वाता वरन में संतुरन इस्थापित कर पाएंगे और हमारे वन जीवों का अच्छा को अच्छा वाता वरन मिलेगा बच्चो तुम लोगों अपनी पुस्तकों में पढ़ा होगा, यदि हम जंगलों को तेजी से काटेगे, तो क्या होगा बच्चो, वनों, जीवों, हमारे जानवरों को रहने के स्थान भी नहीं मिलेंगे, और वनों का विनाश होता चलेगा, चाचिक इन सफित जन संख्या क् इश्यान न डिखो यह गो अउन्ष भाट बड़ा संबंद है देखो अजन संख्या जब बढ़ती है तुमें पता है उनके इस्तेवाल के लिए हम लोग क्या करते है वदच्छो नुग करते हैं ने हमें रहने के लिए मकान फिर अपने घरों के सजाने के लिए आदी-आदी सामान हमें चाहिए जैसे लकडी लकडी का इस्तेवाल करते हैं तो हम लोग कहा से लाते हैं लकडी करन बताओ जंगलों से जंगलों से लाते हैं अब लकडी लाने के लिए हम वनों का विनाश करते हैं तो इस इस्तेमाल से हमारे जंगलों में कमी आ रही है, तो बच्चो जनसंख्या को अगर हम व्रिधी पर रोक लगाएंगे तभी हमारे वनो का विनाश रोक पाएगा, तो कहने का तातपरे शिवांगी बेटा यह है, कि यदि हम वनो का विनाश रोकेंगे, और हम वातावर मे संतुलन बिगड़ने से भी बढ़ जाएगा, और मनुष्य को होने वाली हानी का एक तकलीफे, तो भीमार्या भी टल जाएगी, कम भी हो जाएगी, बनो का कि संख्या बढ़ जाएगी, तो इससे किसको फायदा होगा, हमी लोगों को तो फायदा होगा, जीवज़तों को फ जीवज़तों को